दोस्तों, आज हम गुलाब के बारे में बताएंगे। आप लोग का हमेशा शिकायत एक चीज़ रहता है कि हमारे पौधों में फूल नहीं आता है। तो दोस्तों, कुछ ऐसा आप करें अपने घर से ही, घरेलू तरीका भी बताएंगे, बाहर का भी कुछ खाद्य पदार्थ बताएंगे जिससे आपको लागत ज़्यादा नहीं लगेगा और उससे आपको कई गुना फूल मिलेगा, फूलों का विकास होगा, फूलों का जो पौधा है उसका विकास होगा। जैसे कि नए नए रूट आपको मिलेगा, जब नए रूट मिलेगा तो उसमें आपका कली भी साथ में लेकर आएगा। तो दोस्तों, इससे आपको क्या लाभ होना चाहिए वो देखें। तो दोस्तों, इसमें हम जो यूज करने वाले हैं घर का सब्जी का जो मटर छेमी का छिलका हो गया, प्याज का छिलका हो गया, आलू का छिलका हो गया, वो सारे छिलके के आज हम निचोड़ बताएंगे कि इसमें आप क्या डालें। तो दोस्तों, ये रहा हमारा सरसों का खली। सरसों का खली आपको कितना लेना है और ये ज़्यादा महंगा नहीं आता है, मात्र इसे आपको हाफ लीटर पानी में 100 ग्राम लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हम 100 ग्राम इसमें डाल रहे हैं हाफ लीटर पानी में। हाफ लीटर पानी में डालकर हफ्ता दिन तक आपको छोड़ देना है। इसके बल इसके अलावा इसके बाद भी आपको बताएंगे कि इसके अंदर क्या डालना है। तो इसके अलावा हम आपको बताएं कि अब लेंगे हम चूना। चूना हमारे पौधों के लिए कि क्या काम करता है। तो ये चूना हमारा जो है पौधों में कैल्शियम का कमी होता है तो ये कैल्शियम को दूर करता है। डालना इसे प्रति रोज नहीं है, केवल डालना है आपको मंथ में एक बार। यदि आप एक डिबिया लेते हैं या दो डिबिया लेते हैं, यदि ठंड के सीजन है तो आप दो डिबिया ले सकते हैं। यदि यही चीज़ आप गर्मी के मौसम में ले रहे हैं तो एक डिबिया काफ़ी है। आप देख सकते हैं 100 एम एल पानी लिए हैं और उसमें हम दो डिबिया चूना लिए हैं, जो हमारा पौधों को कैल्शियम को दूर करता है और ये गर्म प्रदान करता है। जो अभी हमारे पौधों ठंड से मर रहा है तो ये गर्मी से नहीं मरेगा। सरसों खली भी हमारा यही चीज़ करता है, गर्मी इसमें लाता है और ये हमारे जड़ों का विकास करता है, जो जिसके कारण से हमारे पौधों विकसित होते हैं, उसमें फूल या फल लगते हैं। तो दोस्तों, हमने सरसों खली में आपको बताए थे केवल सरसों खली नहीं, हम डीएपी खाद भी डालेंगे। तो ये जो हमारा डीएपी खाद है, यदि आप मिलाकर 100 एम एल पानी में डीएपी खाद मिलाकर डालते हैं सरसों खली के साथ में, मतलब कि यदि आप 5 लीटर पानी ले रहे हैं तो 5 ग्राम आपको डीएपी खाद देना है। पानी के हिसाब से आपको ये खाद देना है। और ये दोनों मिश्रण यदि मिलाकर देते हैं तो आपका कली जो है आपका बनने लगेगा, फूल जो है अच्छा से खिलेगा, उसका साइज जो है बड़ा होगा। जैसे कि हमारा देख सकते हैं कली बनना स्टार्ट हो गया है। तो इसमें मंथ में हमें गुलाब में खाना देना जरूरी होता है और बीच-बीच में जो हफ्ता हफ्ता में देते हैं उसमें हम देते हैं सब्जी का छिलका हो गया, चाहे आप अपने घर से जो भी फल फूल का छिलका आप निकाल रहे हैं। तो दोस्तों इस तरह से अपने घर पर जो भी छिलका निकालते हैं, या प्याज का छिलका निकालते हैं, या आलू का छिलका निकालते हैं, मटर छेमी का छिलका निकालते हैं। जैसे कि हमने आप देख सकते हैं गोभी का डंडी का छिलका है, मटर छेमी का छिलका है, प्याज का छिलका है, सारा जो है स्टोर करके रखे हुए हैं। इसे रखने के बाद आपको करना क्या है, एक बाल्टी लेना है और बाल्टी में पानी आपको पाँच लीटर डाल देना है। डालने के बाद इसे आप हफ्ता दिन तक छोड़ दें। हमारा आपको देख देखने में लग रहा होगा ये बिल्कुल एक परत सा जम गया है। जैसे कि आप कोई पुराना तालाब देखेंगे तो उसमें एक मलबा सा जम जाता है। तो दोस्तों इस सब्जी को हम इसमें डाले थे और इसमें हमारा काई टाइप का बैठ गया है। तो इसे आप सोचेंगे ये तो हमारा खराब हो गया, इसे गांच में डालेंगे तो ये हमारा गांच को नुकसान करेगा। बिल्कुल ही नहीं करेगा दोस्तों। जो मार्केट में आपको घास वाला खाद मिलता है वो इससे भी देखने में बेकार लगता है, पर उसे क्या करता है, मशीन द्वारा से सुखाया जाता है। पर इसे हम यूज कैसे करेंगे वो देखें। ये हफ्ता दिन से हमारा पानी बनकर रेडी है। तो दोस्तों इसका जितना भी निचोड़ के हमारा विटामिन तत्व है, मटर छेमी है, गोभी है, सारा चीज इसमें हम डाल दिए थे और हफ्ता दिन से ये हमारा इस पानी में फूल रहा था। दोस्तों इस पानी में फूल रहा था। अब इसमें हम क्या करना है, तो इसमें हमें डालना है बुझा हुआ चूना। बुझा हुआ चूना सरसों खली में भी पड़ेगा, पर उसे हफ्ता दिन के लिए हम छोड़ दिए हैं। पर इसमें भूजा हुआ चूना देंगे तो इसे अच्छा से हाथ से मल कर इसमें हम डाल देंगे, ताकि इसमें कोई भी फंगस हो, किसी भी तरह का इसमें कोई बैक्टीरिया, मक्खी वगैरह लैट्रिन कर दिया है, हमारे पौधों को नुकसान नहीं करेगा। और ये जो हमारा चूना, बुझा हुआ चूना है, ये हमारे पौधों को कैल्शियम कैल्शियम का कमी को ये पूरा करेगा चूना हमारा, और हमारा फंगस भी नहीं लगेगा। तो इस तरह से सब्जी का यदि आप fertilizer बनाते हैं तो इसमें, तो दोस्तों एक चीज इसमें और डालना है, यदि आप और ज़्यादा इसमें विटामिन डालना चाहते हैं तो ये हमारा कैल्शियम का गोली, आप अपने घर पे कैल्शियम का गोली रखते होंगे, यदि वो रिटायर हो गया होगा, उसका टाइम ऑफ हो गया होगा, तो उस गोली को आप इस पौधे में दे सकते हैं या बढ़िया भी दे सकते हैं। तो इस पानी में आप चूना वाला पानी में इसमें मिलाकर अच्छे तरह से मिला लें, तोड़ लें। और तोड़ने के बाद आप क्या करें, देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब इसको हम इसमें डाल देते हैं। डालने के बाद इसमें जितना पानी है, मान लीजिए ये पाँच लीटर पानी है, तो क्योंकि हम इसमें हफ्ता दिन छोड़ दिए हैं, बहुत ही अच्छा से इसमें कलर आया है, देख सकते हैं। तो ये पानी को हम पाँच लीटर और डालेंगे और सब में हमें ये कटोरी से नाप के यानी 100 एम एल, दो सौ एम एल हर पौधे में देना है। तो इस तरह से अपने पौधों में दें तो आपका पौधा कलियां से भर जाएगा, फूलों से भर जाएगा। पर दोस्तों हम इसमें नहीं देंगे क्योंकि हम सुबह में इसमें सरसों खली का दिए हैं, तो ये हमारा जो मिट्टी है ये हमारा अभी सूखा नहीं है, पर इस सूख जाता है मिट्टी। और सूखने के बाद इस तरह का fertilizer आप देते हैं तो आपका जो जिसे कहते हैं कि भूख लगता है तो आप खाना खाते हैं तो जल्दी से पचाता है, उसी तरह से हमारे पौधों जो है जल्दी से इसका ग्रोथ को बढ़ाता है, जल्दी से ये अपना खाना में शामिल करता है। इसी तरह से आप अपने घर पर यदि कोई भी fertilizer बनाना हो तो इस तरह से बनाकर डाल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह का जानकारी वीडियो हमारा कैसा लगा, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।